हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर सलीम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy hamesha। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं अर्जुन की छाल के बारे में, अर्जुना के बारे में। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स मुझे मिल रहे थे अपनी वीडियोस पे, जहां लोग मुझसे पूछ रहे थे अर्जुन की छाल के बारे में कि डॉक्टर साहब आप बताएं अर्जुन की छाल कैसे लेनी चाहिए, लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, इसका क्या फ़ायदा होता है, कैसे लेनी चाहिए। तो आज इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं, जहां मैं आपको बताऊंगा कि अर्जुन की छाल क्या होती है, इसके क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं आपकी हेल्थ के लिए, सिर्फ कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए नहीं बल्कि और भी क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं। इसके साथ-साथ इसको आपको कितनी मात्रा में लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि कौन ऐसे लोग हैं जिनको अर्जुन की छाल नहीं लेनी चाहिए। तो इस वीडियो में बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं अर्जुन की छाल को यूज़ करने के लिए तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, अर्जुन का जो होता है एक पेड़ होता है जिसको साइंटिफिकली हम लोग बोलते हैं terminalia अर्जुना। ये एक काफ़ी बड़ा सा पेड़ होता है जो कि दिखने में बरगद के पेड़ की तरह या फिर नीम के पेड़ की तरह आपको दिखता है। पत्तियां जाहिर सी बात है उसकी तरह नहीं होती हैं, बट एक साइज़ के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि करीब इतना बड़ा इसका पेड़ होता है। और इसका जो तना होता है उसके ऊपर की जो बार्क होती है यानी जो छिलन होती है उसको बोलते हैं अर्जुन की छाल। और आयुर्वेदिक पद्धति में यही वो चीज़ है जो दवाई के तौर पर इस्तेमाल की जाती है। आयुर्वेदा में दिल से रिलेटेड जितनी भी तरह की बीमारियां होती हैं, चाहे वो ब्लड प्रेशर हो, चाहे वो आपको कोलेस्ट्रॉल हो, चाहे कोई भी दिक्कत हो, अर्जुन की छाल सबसे पहली चीज़ है जो आपको दी जाती है। और अर्जुन की छाल का जो इस्तेमाल है वो आज से नहीं, वो हज़ारों सालों से हमारे देश में होता आया है और इसके जो बेनिफिट्स हैं वो भी मिलते आए हैं। लेकिन अभी रिसेंटली कुछ स्टडीज़ हुई हैं अर्जुन की छाल के ऊपर, जिससे साइंटिफिकली भी ये बात प्रूव हो गई है कि अर्जुन की छाल के बहुत सारे ऐसे Health Benefits हैं जो कि पूरी तरह से अब प्रमाणित हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं अर्जुन की छाल से होने वाला पहला फ़ायदा। सबसे पहला और सबसे प्रोमिनेंट बेनिफिट या प्रोमिनेंट फ़ायदा जो आपको मिलता है अर्जुन की छाल यूज़ करने से, वो है आपके कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए। जी हाँ, आप सभी जानते हैं कि अर्जुन की छाल दिल के सभी तरह की बीमारियों में इस्तेमाल की जाती है, हज़ारों साल से इसका इस्तेमाल होता आया है। लेकिन साइंटिफिकली भी अब ये पूरी तरह से प्रूव हो चुका है कि अर्जुन की छाल आपके कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है।
अब से पहले लोग कहा करते थे कि भाई अर्जुन की छाल यूज़ तो कर रहे हो लेकिन कोई साइंस का प्रमाण तो इसके लिए है नहीं, लेकिन अब ऐसी बात कोई नहीं कह सकता है क्योंकि अब इसका प्रमाण भी है। अर्जुन की छाल को लेकर अभी तक दो स्टडीज़ हो चुकी हैं। पहली स्टडी हुई थी चूहों के ऊपर, माइस के ऊपर, और दूसरी स्टडी हुई इंसानों के ऊपर। पहली स्टडी में चूहों को अर्जुन की छाल का एक्सट्रैक्ट दिया गया और ये देखा गया कि जिन चूहों को ये एक्सट्रैक्ट दिया गया उनकी बॉडी से ट्राइग्लिसराइड भी कम हो गया, टोटल कोलेस्ट्रॉल भी कम हो गया और एलडीएल भी कम हो गया। इस स्टडी के बाद लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि ये तो एक चूहों के ऊपर स्टडी थी, इंसानों के ऊपर कोई स्टडी नहीं थी, इसका इतना कोई रिलेवेंस नहीं है। लेकिन उसके बाद थैंकफुली एक स्टडी और हुई जो कि इंसानों के ऊपर थी। उस स्टडी में 100 लोगों को लिया गया और उनको एक महीने तक रोज़ाना 3 ग्राम अर्जुन की छाल का पाउडर दिया गया। एक महीने के बाद जब उन लोगों को देखा गया, उनका टेस्ट किया गया, पाया गया कि उन सभी लोगों का जो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर था, यानी ऊपर वाला ब्लड प्रेशर था, वो कम हो गया। ये भी पाया गया कि उन सभी लोगों का जो टोटल कोलेस्ट्रॉल था और जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल था, यानी बैड कोलेस्ट्रॉल था, वो भी कम हो गया। इसी के साथ साथ ये भी पाया गया कि उन सभी लोगों में ट्राइग्लिसराइड लेवल भी कम हो गया। तो आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट सभी चीज़ें जो आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बुरी होती हैं वो अर्जुन की सिर्फ एक छाल लेने से ठीक हो गई। तो इससे इस बात का पूरी तरह प्रमाण मिल गया और सील लग गई इस चीज़ के ऊपर कि भाई अर्जुन की छाल जो है वो आपकी हार्ट हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है। तो सबसे पहला बेनिफिट जो आपको मिलता है अर्जुन की छाल यूज़ करने का वो है आपके कार्डियोवैस्कुलर प्रोटेक्शन के लिए। दूसरा एक बहुत बढ़िया बेनिफिट जो आपको अर्जुन की छाल रेगुलर यूज़ करने से मिलता है वो ये है कि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स जो होते हैं ये हमारी बॉडी के अंदर फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करते हैं। अब ये फ्री रेडिकल्स क्या होते हैं? फ्री रेडिकल्स बेसिकली वो चीज़ होते हैं, वो मॉलिक्यूल्स होते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर टिश्यूज़ को डैमेज करते हैं और क्रॉनिक बीमारियां पैदा करते हैं। क्रॉनिक बीमारियां जैसे कि बहुत सारी हार्ट की प्रॉब्लम्स, कैंसर, अर्थराइटिस या डायबिटीज़, इस तरह की जो प्रॉब्लम्स होती हैं ये क्रॉनिक प्रॉब्लम्स कहलाती हैं और ये कई बार फ्री रेडिकल्स की वजह से भी पैदा हो जाती हैं हमारी बॉडी के अंदर। तो अगर आप अर्जुन की छाल को रेगुलर यूज़ करेंगे तो जाहिर सी बात है आपको बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स मिलेंगे। वो एंटीऑक्सीडेंट्स आपके फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करेंगे और जब बॉडी से आपके फ्री रेडिकल्स न्यूट्रलाइज होंगे तो आप इस तरह की बहुत सारी बीमारियां हैं जिनसे अपने आप को सेफ रख सकते हैं। तीसरा पोटेंशियल बेनिफिट जो आपको मिल सकता है अर्जुन की छाल रेगुलर यूज़ करने से वो ये है कि ये आपके ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है, डायबिटीज़ से आपको सेफ रखता है। कई ऐसी रिसर्च हो चुकी हैं चूहों के ऊपर जिसमें ये पाया गया कि अर्जुन का एक्सट्रैक्ट यूज़ करने से चूहों की जो फास्टिंग ब्लड शुगर थी वो कंट्रोल हो गई, वो कम हो गई।
इस बारे में कोई इंसानों के ऊपर अभी तक रिसर्च नहीं हुई है, लेकिन इस बात को एज्यूम किया जा सकता है और प्रैक्टिकली भी इसको देखा गया है कि अर्जुन की छाल जो है वो डायबिटीज़ में काफ़ी अच्छा काम करती है। लेकिन क्योंकि अभी तक इसका कोई साइंटिफिक ह्यूमन प्रूफ नहीं है तो इसको मैं अभी पूरे दावे के साथ नहीं कह सकता हूँ, बट स्टिल जो हमारा एक्सपीरियंस है, जो आयुर्वेदिक डॉक्टर्स हमसे बोलते हैं और जो देखा गया है आमतौर पे, वो ये कि अर्जुन की छाल यूज़ करने से आपका जो ब्लड शुगर है वो भी काफ़ी हद तक कंट्रोल होता है। तो अगर आपको ब्लड शुगर की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ है, तो अर्जुन की छाल आप रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ अर्जुन के अंदर एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं, यानी ये आपकी बॉडी के अंदर कैंसर पैदा होने को रोकता है, ऐसा भी माना जाता है। और कुछ लोगों का ये भी मानना है, कुछ आयुर्वेदिक डॉक्टर्स का ये भी मानना है कि अर्जुन जो होता है वो आपकी बॉडी के अंदर अस्थमा को होने से रोकता है। अगर आपको अस्थमा है तो आप अर्जुन की छाल ले सकते हैं, एंटी अस्थमेटिक प्रॉपर्टीज़ इसके अंदर पाई जाती हैं। Last but not the least, आखिरी जो बेनिफिट मैं आपको बताना चाहूँगा अर्जुन को यूज़ करने का, जो कि scientifically proven भी है, वो ये कि आपकी बॉडी के अंदर एंड्योरेंस को यानी एनर्जी को ये बढ़ा देता है। एक स्टडी हुई जिसमें 50 लोगों को लिया गया और ये देखा गया कि इनके अंदर एरोबिक एक्सरसाइज करते समय जो ताकत है, जो जोश है, जो एनर्जी है वो ज़्यादा हो जाती है अगर वो अर्जुन का एक्सट्रैक्ट यूज़ करते हैं डेली। तो तो अगर आप अपने अंदर एनर्जी की कमी पाते हैं, थका हुआ महसूस करते हैं, या आप एक्सरसाइज करते समय जल्दी थक जाते हैं और चाहते हैं कि आपके अंदर ज़्यादा जोश और ज़्यादा जुनून आ जाए, तो आप अर्जुन की छाल रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। ये इसका एक scientifically proven बेनिफिट है। तो अब बात करते हैं कि अर्जुन की छाल आपको कैसे यूज़ करनी चाहिए और कितनी यूज़ करनी चाहिए। अर्जुन की छाल देखिए, आप एक दिन में तीन से पाँच ग्राम तक ले सकते हैं रोज़ाना। अर्जुन की छाल को आमतौर पे पाउडर की फॉर्म में यूज़ किया जाता है। इसको लेने के तीन तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि आप सुबह खाली पेट एक चम्मच, करीब पाँच ग्राम होते हैं एक चम्मच में, आप एक चम्मच अर्जुन की छाल मुंह में डालिए और ऊपर से गुनगुना पानी पी लीजिए, उसको निगल जाइए। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका ये है कि आप एक चम्मच अर्जुन की छाल को एक गिलास पानी के अंदर रात में भिगो दीजिए और सुबह उसको ऐसे ही पी जाइए। तीसरा जो तरीका है उसके अंदर आप रात को एक ग्लास पानी के अंदर एक चम्मच अर्जुन की छाल भिगोएंगे, उसके बाद सुबह में उसे बॉईल करेंगे, इतनी देर तक बॉईल करेंगे कि वो पानी आधा रह जाए। उसके बाद उसको स्ट्रेन कर लेंगे यानी छान लेंगे और उस पानी को पी जाएंगे। यहाँ मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि उबालने से अर्जुन की जो छाल के बेनिफिट्स हैं वो कम हो जाते हैं या उसके फ़ायदा आपको उतना नहीं मिलता है। लेकिन जहाँ तक मेरी नॉलेज है और जहाँ तक मैंने आयुर्वेदिक डॉक्टर से कंसल्ट किया है, उसके हिसाब से अर्जुन की छाल को उबालने से कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती है। इनफैक्ट जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ होती हैं उनको उबालने से उनका ज़्यादा अच्छा एक्सट्रैक्ट बनता है, ज़्यादा अच्छा काढ़ा बन जाता है। जो उसके अंदर जो चीज़ें हैं, इंग्रेडिएंट्स हैं, जो भी अल्कलॉइड्स हैं, वो ज़्यादा निचुड़ के पानी के अंदर आ जाते हैं अगर आप उसको उबालते हैं तो।
तो मेरे हिसाब से अगर आप उबालते भी हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बल्कि और अच्छा है। बट स्टिल अगर आपको लगता है कि उबालने से कोई नुकसान हो रहा है या आपको फ़ायदा कम मिलेगा तो आप डायरेक्टली ऐसे भी उसको ले सकते हैं। और अब लास्ट में जान लेते हैं कि कौन ऐसे लोग हैं जिनको अर्जुन की छाल का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो वैसे तो अर्जुन की छाल पूरी तरह से सेफ़ है, एक नेचुरल चीज़ है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, बट स्टिल ये माना जाता है कि 12 साल से छोटे बच्चों को और प्रेग्नेंट वुमेन को अर्जुन की छाल नहीं देनी चाहिए। तो सिर्फ ये दो लोग ऐसे हैं जिनको अर्जुन की छाल मना है, लेना नहीं चाहिए। बाकी इसके अलावा कोई भी अर्जुन की छाल ले सकता है। आपकी ऑलरेडी कोई दवाई चल रही है, किसी भी चीज़ की चल रही है, चाहे वो हार्ट की है, चाहे वो कोलेस्ट्रॉल की है, चाहे वो ब्लड प्रेशर की है, उसके साथ भी आप अर्जुन की छाल आराम से ले सकते हैं। बल्कि मेरा कहना यह है कि आप एकदम से दवाइयाँ छोड़ के डायरेक्टली अर्जुन की छाल पे नहीं आ जाइए। अपनी जो दवाइयाँ ऑलरेडी चल रही हैं उनके साथ ही साथ आप अर्जुन की छाल लेना शुरू करिए और धीरे धीरे देखिए कि उससे आपकी बॉडी में क्या इफ़ेक्ट आ रहा है। हो सकता है कि अर्जुन की छाल रेगुलर यूज़ करने से आपकी जो दवाइयाँ हैं उनकी डोज़ कम हो जाए या उनकी स्ट्रेंथ कम हो जाए, बट एकदम से दवाइयाँ छोड़ना और डायरेक्टली अर्जुन की छाल पे आना इज़ नॉट एडवाइजेबल. मैं ऐसा बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा आपको। अपने डॉक्टर से हमेशा कंसल्ट करें कोई भी दवाई बंद करने से पहले और अपने आप अपना इलाज स्पेशली हार्ट के केस में ना करें। तो दोस्तों, आपने देखा कि अर्जुन की छाल के अंदर ना सिर्फ आपके हार्ट के लिए बल्कि और भी बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, बहुत सारे ऐसे बेनिफिट्स होते हैं जो आपकी ओवरऑल हेल्थ की बाकी चीज़ों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती हैं। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई तो इसे एक बड़ा सा लाइक दीजिए और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले समय में भी आपको इस तरह की यूज़फुल, इन्फॉर्मेटिव, एजुकेशनल वीडियोज़ देखने को मिल जाएँ। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूँगा आपसे इसी जगह एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए। Tata, bye bye and stay healthy hamesha.